उत्तपदेश के महुच जिले के चिरया कोट नगर पंचायत का हाल बुरा है जब चिरया कोट के नगर पंचायत बनाये गया तो लोगों को उमीद थी कि इस नगर पंचायत में विकास के नए आया मस्थापित होंगे ऐसा हुआ भी लेकिन एक कमी आज भी रह गई जब भी आप नगर पंचायत चिरया कोट के मुखे चौक से गुजरेंगे तो आपको जाम के जाम का शिकार होना पड़ेगा आप चाहकर भी जाम से नहीं निकल पाएंगे कई बार तो ऐसा भी देखा गया कि इंबिलेंस भी यहां फस जाती है और कभी कभी तो लोगों की जान पर बनाती है इन सब की वज़े यहां की पुरानी सब्जी मंडी है सब्जी मंडी में सुबै से ही भीड लग जाती है सब्जी लाद कर बड़ी बड़ी गाड़ियां रोड पर आकर खड़ी होती है तो कभी किसान भी अपनी सब्जीयां लाद कर मंडी पहुंचता है जिससे सड़क पर भीशड जाम लग जाता है क्योंकि सब्जी मंडी वाली गली बहुत ही संकरी हैं जिससे गाड़ियां अंदर नहीं जा पाती ही इन सब वजहों से अक्सर यहां जाम लग जाता है जैसे जैसे नगर विकास के खाचों में आगे बढ़ता गया वैसे वैसे जरूरत महसूस होने लगेगी सब्जी मंडी को कहीं बाहर जहां बड़ी जगए हो अगर वहां कर दिया जाता है तो अस्थानी लोगों की भी शिकायत दूर हो जाएगी और लोगों को जाम के जाम से म अन्यत्र करने का जिला और तहसील प्रशासन से निवेदन किया जिस पर उपजिलादिकारी मुहमदाबाद गोहना ने नगर पंचायत के अधिशासी अधिकारी को एक पत्र जारी कर कोविड काल का हवाला देते हुए सब्जी मंडी को घनी आबादी से दूर करने के लिए आदेशित किया जिससे नगर पंचायत ने सभी जरूरी परक्रियाओं को पूरा करते हुए पुरानी मंडी से कुछी दूरी पर मुक्य मार्ग पर नई सब्जी मंडी बसाने के लिए यूसुप खान द्वारा दिये गए आवेदन को अस्थली निरिक्षन के बाद नई सब करित किया गया इस सब्जी मंडी को यूसुप खान पुत्र अबू मुहम्मद खान की जमीन पर बसाया गया है जिसमें पुरानी सब्जी मंडी के बहुत से आड़तियों ने अपने अपने दुकानों की बुकिंग करा कर उसे बनवाया कुछ दुकानदार तो नई सब्जी म लोगों को कोई राहत मिली है क्योंकि सब्जी मंडी में जगे की कमी होने की वज़े से और सब्जी मंडी होने की वज़े से भीड बहुत ज्यादा रहती है अगर पंचायद को आए दिन लोग नगर पंचायद में शिकायत करते रहे और बराबर लोगों का ये कहना था कि जाम बहुत लगता है आम तोर से आदे घंटे 15-20 मिनट आप बजार से क्रास करने में लग जाएगा चुकि जाम हमेशा बना रहता है नगर पंचायद ने प्रस्तावित किया कि एक नई सब्जी मंडी एक नई जगह पे जाए ताकि इज्जाम की समर्शा से लोगों को निजाद दिलाया जा नगर पंचायद ने प्रस्तावित मंडी के हिसाब से ये कहा कि आवेदन किया जाए तो दो लोगों ने आवेदन किया चुकि पुरानी मंडी के पंचालक ने आवेदनी ने किया क्योंकि उनको उस time मंडी नहीं चाहिए थी सारे वैपारियों को उन्हें चोड़ दिया सारे वैपारी आ रहे थे सारे वैपारियों ने खड़े होके दुकाने अपनी बनवाई बनवाने के बाद लोगों को भ्रमित किया जा रहा है कि मंडी वहां नहीं चलेगी या ऐसा लगभग लगभग 80% वैपारी आ रहे हैं लेकिन अभी अपनी दुकाने नहीं लेके आ रहे हैं उनको भ्रमित किया जा रहा है बर्गला है जा रहे हैं अस्तानी प्रशासन उसके अस्ताथ से भी कोई आदेश पारित हुआ है कि पुरानी वरी सब्जीमंडी में बहुत जाद जाता है जाम लग जाता है इसलिए यहां पर अस्तान अंत्रित गया जाए इस तरह का कोई आदेश है जी नगर पार सिकुर्टी मिलने के बाद जो है यह जीम साहब ने नगर पंचायत से आख्या मांगी थी अगर पंचायत ने आख्या दी है कि यह जाम की समस्या पुरानी सब्जी मंडी की वज़ा से है पुरानी सब्जी मंडी बहुत सकरा मार्ग है और किसी भी कोई दुरगटना अगर बड़ी दुरगटना हो जाया आगजनी या कुछ ऐसा कुछ तो मंडी में कोई लोग सेफ नहीं हो पाएंगे क्योंकि 5-6 फिट का चोड़ा रोड है जिसमे जो है कि पुरानी सब्जी मंडी को असथांतरित करते हुए नए अस्थान पे मंडी को अस्थापित किया जाए उसके बावजुद जो है बैपारियों पर्मानेंट है क्योंकि कोरोना काल के बाद भी जाम लगता है चरिया कोट में और जाम हमेशा लगता है इसमें किसी परमाने उठे हैं आपे आबादी से दूर है ये सबजी मंडी कोविड प्रोटोकाल का यहां भरपूर पालन भी हो रहा है ये नई सबजी मंडी मुख्य सड़क से काफी अंदर है जिससे जाम का कोई सवाल ही नहीं आएगा मुख्य सड़क या चौक पर लोग आसानी से आवागमन कर सकते है तमाम सुविधाओं से युक्त नई सबजी मंडी में कुछ ब्यापारी तो आगे लेकिन कुछ अभी नहीं आए है ब्यापारीयों का कहना है कि इसमें राजनीती हो रही है नई सबजी मंडी हर लिहाच से बहतर है हमने कुछ दुकानदारों से बातचीत किया उनका कहना है कि देर सवेज सारे लोग यहीं आएंगे क्योंकि उन्हें यहाँ जैसी सुविधा कहीं और नहीं मिलेगी यहाँ साब सफाय भी है जबकि पुरानी सबजी मंडी में गंदगी का अंबार लगा रहता है जिससे भेंकर बीमारियों का खत्रा भी हो सकता है फिरानिये जाने में और चवरहय पि डहां पर पूलीसहोटी म्हाद परिशान ड्रकार भीरलारा मिलेश में एंकर मेरें इनकर म्हादा जो होते हैं कि चीए अंधरल्ला-वाई-शान ड़ान नहीं और यहां इतना काफी जगह है तो यहां अगर ब्यवस्था हो जाती है तो प्रसासन को बहुत हिलाब होगा और हमारे कोई भी बाद हाए उटपन नहीं होगी जैसे पुरानी मंडी क्या है कि उसमें बहुत ही स्पेस कम है जो है आयत दिन जाम लगता है जो है हम है वहां पर अगर समान लाते हैं गाड़ी से तो अंदर लेके जाने में बहुत समस्चाएं होती है जैसे लगन में और भी लोग होते हैं जो समान खरीदारी करने के लिए आती है है तो वह अलेड़ी अपना सारा सामान जो है कपार पे ढोके सर से ढोके बाहर लाते हैं जो है इसके अलामा जो है कि आये दिन जाम लगता है जो है प्रशासन भी देखता है लेकिन उसके कोई एक्षन सक्त कारवाई कुछ भी नहीं करता है जो है अभी जल्द की गटना है अभी जाम लगा हुआ था जिसमें बच्ची का एक्सिडेंट हो गया उसका पैर भी कड़ गया जो है तो इस तरह की समस्या है सर हमेशा होती रहती है और आप इसका लाइब एक्जामपल जब जाये तब जाके मार्केट में देख सकते हैं अच्छा यह नई सब्ची मंडी में लगभग कितने लोगों ने अपना रजिश्टेशन कराया होगा यहां पर दुकान के लिए सर इसमें तो लगभग लगभग सौ से ऊपर वैपारी है जो है उस मंडी के बहुत से वैपारी करा चुके हैं लेकिन वहां से आना नहीं चाहा रहे हैं बाकी हम लोग जो भी लोगों ने रजिश्टेशन कराया है आप लोग देखी रहे हैं दुकाने यहां लेडी सजी हुई चल रही है और इस मंडी में देख रहे हैं बहुत ज्यादा इस स्पेस है तीन जो है कि तीस यहां पेंडी सब्सक्राइब.. मंडी के संचालक अब्दुल्ला खान ने बताया कि पहले सबजी मंडी के लिए दो आविदक थे हम मानक को पूरा कर रहे थे जिसके वज़े से नगर पंचायत ने हमारे पिता के नाम पर इस नई सबजी मंडी को स्विकृति दिया 23 मार्च को स्विकृति मिली उसके बाद नई सबजी मंडी में 35 दुकाने बनाए गई यह मंडी लगभग दो बीगही की जमीन में बनी हुई है नई सबजी मंडी के ज़रुत के सवाल पर संचालक अब्दुला खान ने कहा कि लोग जाम से परिशान थे पुरानी मंडी में मादर 5 से 6 फिट का ही रास्ता है जिससे तमाम परिशानिया आती रहती है अब्दुला खान कहते हैं कि कुछ लोग नई सबजी मंडी को लेकर हिंदू मुस्लिम के सियासत का कार्ड भी खेल रहे है यह मंडी जो है 26 जनवरी को सुरू हुई है और इसको जो सिक्रिती नगर पंचायत द्वारा आवेदन हुआ तो दो आवेदक थे एक भारेभफ सब्जी मंडी के नाम से, एक नई सब्जी मंडी को नगरपंचायत में सारे मानकों पर खरा उतरने पर सीकरिट किया और 23 मार्च को सीकरिटी प्राप्त हुई मुझे तोировать कितने दुकाने है है इस मंडी में सुरू किया। अब अगर जावरत पड़ेगी तो बी और सी सेक्षन सुरू करेंगे। बरवक्त में सेक्षन सुरू करके हमने कहा इसको सु Politik Benyoki मंदी पौने दो भीघे मेंघ कुछ आगर किसी भी कोई दुरगटना अगर बड़ी दुरगटना हो जाया आगजनी या कुछ ऐसा कुछ तो मंडी में कोई लोग सेफ नहीं हो पाएंगे क्योंकि 5-6 फिट का चोड़ा रोड है जिसमें कोई विवाहन जाना बड़ा मुश्किल है एमर्जंसी के दोर में मंडी के लोगो है लोगों को बरगलाया जा रहा है जिसमें यहां पर मंडी के गेट पे बूलट और बजाज सोरूम है और जो की एक नामी है दोनों उसके बाद जियो इस्टूर भी इसी कंपाउंड में है तो मतलब किसी तरीके से यहां बिजनस बैक नहीं है लोगों को धर्म के नाम पे यहां जो है परिशान किया जा रहा है कि धर्म के नाम पे ऐसा कुछ नहीं है हमारे जितने भी बैपारी हैं सब जो है किसी धार्मिक सिस्टम से नहीं जुड़े हैं नई सब्जी मंडी में जो प्यापारी सिफ्ट हो चुके हैं उन्हें अपने साथियों का इंतिजार है वो कहते हैं कि यहां पर ज्यादा बेहतर बेवस्था है जगह ज्यादा है हमारी गारियां आसानी से अंदर आ सकती है लोगों को जाम से मुक्ति मिल सकती है जिला यह सभी के लिए बेहतर विकल्प है अब प्रशासन पुरानी सब्जी मंडी को यहां कब अस्थांतरित करवाता है यह देखनी का विशय है लेकिन अगर पुरानी सब्जी मंडी के ब्यापारी खुद से पहल करें तो लोगों को कई सालों से लग रहे हैं जाम के जाम से मुक् अंचायत विकास के नए आयाम अस्थापीद करने में एक कदम आगे बढ़ सकेगा CIV इंडियनुस की सभी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबातर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशन्स आप तक पहुंचते रहें